Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पर्सन जो है वो आपकी photos को देखकर क्या सोचते हैं। तो ये एक 18 प्लस रीडिंग है। आप अगर एडल्ट हैं तो भी जो है आप इस वीडियो को देखें, क्योंकि इसमें जो है कुछ जूसी मैसेजेस भी लिए जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से ये पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हैं। वन, अगर आपने ये इमेज चूज की है या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन जो है आपकी photos को देखकर क्या सोचते हैं। इन फर्स्ट द स्टार, पॉजिटिव से शुरुआत है। नेक्स्ट आ रहा high priestess, two of cups, totally in love with you, and next आ रहा है किंग ऑफ कॉइन्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। चलिए देखते हैं कुछ और cards. Four of pentacles, justice, the hangman, और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास नाइन ऑफ सॉर्ड्स। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर जो है मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर इस तरीके की एनर्जी है कि आपके पर्सन जो है वो आपको एज ए स्टार देखते होंगे। आपकी फिजिकल पर्सनालिटी, आपकी फिजिकल अपीयरेंस जो है वो इस तरीके की है, फिजिकल अपीयरेंस है या फिर कह सकते हैं आपके जो ऑरा है उसकी तरफ वो अट्रैक्ट होते होंगे। यहाँ पे स्टार का कार्ड आया है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपके सन, मून और राइजिंग में जो है aquarius एनर्जी हो या फिर आपका नॉर्थ नोड भी aquarius एनर्जी का हो सकता है। आप एक हीलर हैं, लाइट वर्कर हो सकते हैं, स्टार सीड हो सकते हैं। आपकी इस तरीके का ऑरा है, लोग भी जो है आपको रिस्पेक्ट करते होंगे कि लोग अपना दुख दर्द भी जो है आपको बताना पसंद करते होंगे। आपकी इमेज को देख के, आपकी फोटो को देख के उन्हें ऐसा लगता होगा कि कहीं ना कहीं ईश्वर ने जो है आपको फुर्सत में बैठकर बनाया है। तो इस तरीके की एनर्जी जो है मैं यहाँ पे महसूस कर पा रही हूँ। आपके पर्सन आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी से, सिर्फ फिजिकल अपीयरेंस से नहीं, ओवरऑल पर्सनालिटी से जो है बहुत ज्यादा इंप्रेस्ड होंगे। नेक्स्ट आ रहा है हाई प्रीस्टेस का कार्ड आया है। तो हाई प्रीस्टेस का कार्ड जो है वो कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर या अपनी पर्सनल लाइफ को बहुत ज्यादा, अ, दिखाना पसंद नहीं करते होंगे, जैसे और लोग करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ people. आप उतना ही दिखाना पसंद करते होंगे जितना जरूरी है या अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करते होंगे। ऐसा नहीं है कि हर चीज जो है वो आपकी जिंदगी एक ओपन बुक हो, ऐसा नहीं है। आप सीक्रेटिव हैं, इमेजिनेटिव हैं, थर्ड आई चक्रा आपका जो है एक्टिवेट हो सकता है, सोलर प्लेक्सस चक्रा यहाँ पे मुझे दिख रहा है। तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आप समझदार बहुत ज्यादा हैं। आपकी इस तरीके की आ, सोच विचार है या जो out of the box thinking होगी कि जिसकी वजह से लोग आपको एडमायर करते होंगे। ये पर्सन आपकी photos को देख के या आपके कैप्शंस को देख के जो कि आप सोशल मीडिया अकाउंट्स पे डालते होंगे, कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता होगा कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके पास एक स्पिरिचुअल विजडम है जिसकी वजह से आपके पर्सन बहुत ज़्यादा आपको एडमायर करते हैं, रिस्पेक्ट भी करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स आ रहा है। तो टू ऑफ कप्स जो है वो कहीं ना कहीं एक सोलमेट का कार्ड है। सोलमेट जो है वो कहीं ना कहीं love की फॉर्म में भी हो सकता है, प्लेटोनिक फॉर्म में भी हो सकता है। तो आप दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में ऑलरेडी अगर नहीं है तो भी वो जो है आपकी तरफ love को कहीं ना कहीं अफेक्शन को महसूस करते होंगे। ज़रूरी नहीं है वो रोमांटिक हो, लेकिन ज़्यादातर जो है वो रोमांटिक हो सकता है क्योंकि उनके थॉट्स जो हैं, जो आपके लिए एडल्ट फीलिंग्स हैं, वो जो है रोमांटिज्म में आती है। लेकिन ओवरऑल जो सिचुएशन है, आपकी फोटो को देखकर वो जो है आपको एक कह सकते हैं कि जैसे हमारे मन में आता है कि ये बहुत प्यारी सी सुंदर सी लड़की है या लड़का है, ठीक है, तो कुछ इस तरीके की एनर्जी उनके मन में आती है कि आपको अप्रोच करना जो है वो उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। हालांकि ये सेक्रल चक्रा को दिखाता है तो ऐसा नहीं है कि उनके एडल्ट फीलिंग्स नहीं है, लेकिन उसको वो डिटैच करके आपको देखना चाहते हैं, आपकी photos को देख के एडमायर करते होंगे कि आप वाकई में ही ब्यूटीफुल हैं, आप वाकई में ही हैंडसम हैं। अगर आप एक फीमेल हैं तो वो जो है आपके फेशियल फीचर्स, आपके फुल लिप्स, आपकी जो आ, कह सकते हैं जो शार्प नोज हैं, आईब्रोज हैं, उनको जो है बहुत ज़्यादा एडमायर करते होंगे। आपके लॉन्ग हेयर्स हो सकते हैं या फिर जो है आप जिस तरीके से अपने आप को कैरी करते होंगे, नेचुरल ब्यूटी की तरीके से देखते हैं। और अगर आप एक फीमेल की तरफ से देख रहे हैं, आप एक मेल हैं, आप फीमेल की तरफ से जानना चाहते हैं, तो वो जो है बहुत ज़्यादा आपके एक आ, कह सकते हैं आपका ऑरा इस तरीके का होगा, आपका एक सेंस ऑफ स्टाइल है जिसकी वजह से वो आपको एडमायर करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ कॉइन्स आया है। तो किंग ऑफ कॉइन्स जो है ये पर्सन जो है आपकी तरफ स्टेबिलिटी की तरीके से आना चाहते हैं, taurus एनर्जी आ रही है। बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि वो आपको समय आने पर अप्रोच करें एज ए फैमिली, कि वो जो है आपके साथ फैमिली बनाने की सोचते हैं, इस तरीके के उनके विचार हैं। लेकिन वो जो है पहले अपने आप को फाइनेंशियल कंडीशन में बहुत अच्छी तरीके से देखना चाहते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर जो है sensual मैसेजेस आ रहे हैं कि वो आपकी photos को देखकर क्या सोचते हैं, क्या फैंटेसाइज करते हैं। तो पहला कार्ड आ रहा है फोर ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है। तो फोर ऑफ पेंटिकल्स जो है कहीं ना कहीं कंफर्ट जोन को बताता है, अटैचमेंट को बताता है। आपकी photos से ही वो इतने अटैच फील करते हैं कहीं ना कहीं कि वो चाहते हैं कि आपके पास उसी समय उस मोमेंट में ही आ जाएं। वो चाहते हैं आपको सेक्सी लॉन्जरे में देखना, आपको टच करना चाहते हैं जो कि उनके फैंटेसाइजेशन में है।
आपके बॉडी पार्ट्स को वो टच करना चाहते हैं, वो देखना चाहते हैं कि सच में जो है ये जो गर्ल है या बॉय है जो भी है वो एक्चुअल में जो है वो है भी या मेरी सिर्फ इमेजिनेशन है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे नजर आ रही है कि जैसे मैं यहाँ पे देख भी पा रही हूँ कि इस तरीके की चीजें हैं कि वो अपने आप को ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि आप वाकई में ही इतने ब्यूटीफुल हैं और सच में जो है आप एग्जिस्ट भी करते हैं इस दुनिया में। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस का कार्ड आया है, तो जस्टिस जो है इस चीज को दिखाता है कि आप बहुत ज्यादा जो हैं कह सकते हैं कि फेयर है, बैलेंस्ड पर्सन है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, तो ऐसा नहीं है वो जो है बैलेंसिंग नेचर जो है या जस्टिस या फेयरनेस जो है वो इंटीमेट चीज़ों के लिए भी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक व्यक्ति जो है सबमिसिव है और एक व्यक्ति डोमिनेट है, ऐसा नहीं है। इक्वल गिव एंड टेक के बारे में ही आप सोचते होंगे और इस चीज़ को जो है आपकी photos से या आपके कैप्शंस लिखने से बहुत ज़्यादा एडमायर वो करते होंगे कि उनको समझ आता होगा कि आपका माइंडसेट जो है वो इस तरीके का है। नेक्स्ट आ रहा है हैंगमैन की सिचुएशन आई है, कार्ड आया है। बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि जैसे आपकी photos को देखा, चाहे आप किसी भी तरीके की photos डाल रहे हैं, वो आपको एज्यूम करते हैं, आपकी बॉडी पार्ट्स को एज्यूम करते हैं, आपकी बॉडी फिगर को एज्यूम करते हैं। वो चाहते हैं कि आपको दूर से देखते रहें, इतने लंबे समय तक देखते रहें, जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं अपने आप को हो सकता है उस टाइम पीरियड पे अपने आप को प्लेजर भी करते हों। तो ये पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। हालांकि वो इस तरीके से सोचते हैं कि मैं अगर इनको छू लेता हूँ या इस तरीके से चीज़ करता हूँ तो मुझे एक गिल्ट महसूस होगी कि मैंने जो है कहीं ना कहीं एक आ, एक गुड ह्यूमन बीइंग को या कह सकते हैं, हालांकि ये सोचने का तरीका है कि उनको मैंने छुआ तो ये मैं गलत कर रहा हूँ, क्योंकि जिस तरीके के मेरे थॉट्स हैं इनके लिए वो जो है इससे भी ज़्यादा डिजर्व करते हैं। तो कुछ इस तरीके का हाई रिगार्ड है, तो वो जो है आपको हर तरीके से देखना चाहते हैं, हर माइन्यूट कह सकते हैं स्किन का जो फोल्ड भी है वो भी जो है वो देखना चाहते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है, तो नाइन ऑफ सॉर्ड्स जो ट्रेडिशनल tarot में जो है वो एंजाइटी को कहीं ना कहीं दिखाता है। तो उनको कभी ना कभी उनकी इस तरीके की photos को देखकर या उनके जो फैंटेसाइजेशन है उसको देखकर एंजाइटी होती होगी कि आप जो हैं उस तरीके की सेक्सी ड्रेसेस में कैसे लगते होंगे, या फिर जो है उस तरीके की चीज़ों को अनड्रेस करते हुए आपके किस तरीके के एक्सप्रेशन आएंगे, या फिर आपको वो उस तरीके से देखना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो उनके इमेजिनेशन में चलती होंगी। यहाँ पे एक ब्लैक कार्ड भी देख पा रही हूँ, तो ब्लैक कार्ड जो है वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को दिखाती है कि यहाँ पे गुड लक चार्म है। ऐसा नहीं है कि अ, आपके साथ जो है वो ये सब करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है उन्हें कुछ गलत महसूस हो या कुछ गलत हो जाएगा, नहीं, वो इस चीज़ को प्रिविलेज मानते होंगे कि आपके साथ वो फैंटेसाइजेशन में भी ये सब कर पा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ love मैसेजेस।
तो पहला ये आया है, नेक्स्ट ये आया है। तो यहाँ दोनों में ही जो है मैं कहीं ना कहीं एक तरीके से एक पर्सन जो है वो आपको मसाज दे रहे हैं और दूसरे में जो है आपको एडमायर कर रहे हैं वो। तो चलिए देखते हैं लव मैसेजेस क्या कहते हैं, उसके बाद कुछ जूसी मैसेजेस भी लेंगे। Acceptance is the key to inner peace. At times we must accept there is no point trying to change that which is beyond our control. तो बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं कि उन्हें एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है इनर पीस को। वो आपके साथ इनर पीस में आना चाहते हैं, चेंजेस लेकर आना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो आपको अप्रोच करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है healing. Imagine yourself and your beloved surrounded by light, feel your relationship being healed this very moment. तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो जो है आपके साथ अगर इस तरीके की सिचुएशन में आते हैं, हालाँकि ये जो है एक तरीके की फैंटेसाइजेशन ही है, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि अगर वो आपके साथ इस तरीके की चीज़ों में आते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा, हीलिंग मिलेगी। तो चलिए देखते हैं कुछ sensual मैसेजेस उनकी तरफ से आपके लिए। तो पहला आ रहा है hands, I fell in love with the way that you touch me. तो हो सकता है आपने उन्हें कभी सिंपली टच किया हो, लेकिन वो जो है sensual टच में चेंज हो गया हो। नेक्स्ट आ रहा है dangerous, I want do bad things with you, best kind of kink. Next आ रहा है we had to have been lovers in the past life. तो उनको ऐसा लगता है कि आप सोलमेट हैं, यहाँ पे सोलमेट का कार्ड भी आया था। नेक्स्ट आ रहा है I love when my lips lie in between your legs. आप समझदार हैं। You are always on my mind. तो हो सकता है आपको वो हर समय सोचते रहते हो। नेक्स्ट आ रहा है I know all your weak spots. Okay, next आ रहा है sexting, show me when you want it, tell me what you like. Next आ रहा है you are a siren, seductress and love god. I want your love marks on my back. Love bite चाहते हैं वो। नेक्स्ट आ रहा है shower sex, lip service with the love potion, between the sheets. Last देख लेते हैं। I love smelling your scent on my bed. तो कुछ इस तरीके की उनकी सिचुएशन है आपके लिए, उनके मन में आपके लिए इस तरीके के थॉट्स हैं। तो चलिए देखते हैं पाइल नंबर वन, इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो है मैं चार्म्स को सेट कर रही हूँ।
यहाँ पर जो है दो टूल्स आए हैं, एक एक्स आई है, एक हैमर आया है। तो किसी चीज़ को अगर कट ऑफ करने की ज़रूरत है या किसी चीज़ को फिक्स करने की ज़रूरत है तो आप कम्युनिकेशन से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक राइनो आया है, तो राइनो जो है वो डिटर्मिनेशन को दिखाता है, करेज को दिखाता है। तो वो जो है आपकी तरफ करेज की तरीके से आना चाहते हैं कि आपको बताना चाहते हैं कि उनके मन में आपके लिए इस तरीके के थॉट्स हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक फोक आई है, तो फोक जो है वो इस तरीके की चीज़ों को रिप्रेजेंट करती है कि हो सकता है आप दोनों खाने पीने के शौकीन हो, फूडी हो, या फिर जो है जब वो फैंटेसाइजेशन करते होंगे तो वो इस तरीके की चीज़ें भी सोचते होंगे कि आपके साथ एक फैमिली बिल्ड करने में उनको कैसा लगेगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे हमिंग बर्ड आई है, तो हमिंग बर्ड जो है एक लकी बर्ड भी कह सकते हैं, लक को कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहती है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि कहीं ना कहीं फ्रीक्वेंट इंटीमेसी को वो चाहते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे चार्म, एक टेडी बियर आया है, तो वो जो है टेडी बियर आपको देना चाहते हैं या फिर जो है जिस तरीके से टेडी बियर के साथ हम लोग कडलिंग करते हैं तो उसी तरीके से जो है वो आपके साथ कडलिंग करना चाहते होंगे। तो pile नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ये इमेज चूज की है या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन जो है आपकी photos को देखकर किस तरीके की चीजें। कार्ड आ रहा है queen of wands, knight of swords, ace of wands, princess of cups. उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स, कुछ sensual कार्ड्स देखते हैं। पहला आ रहा है knight of chalices, the wheel, queen of wands and five of wands. तो यहाँ पे वॉन्ड्स की बहुत ज़्यादा एनर्जी है, तो aries, leo, sagittarius एनर्जी हो सकती है प्रॉपरली। और बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर पैशन है। यहाँ पर queen of wands, queen of wands दो बारी आया है, तो डबल कंफर्मेशन है। आपके पर्सन जो भी हैं वो जो है आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सेक्सी, अट्रैक्टिव जो है समझते होंगे, देखते होंगे, उस नज़रों से देखते होंगे। बहुत ज़्यादा उनके मन में इस तरीके की चीज़ें हैं कि आपके साथ वो जो है एक फैमिली तो बिल्ड करना ही चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे पैशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मैं यहाँ पे वॉन्ड्स एनर्जी बहुत ज़्यादा देख रही हूँ। हो सकता है आपको पाने के लिए जो है वो कहीं ना कहीं लड़ना भी चाहें किसी ना किसी से। तो इस तरीके की मैं एनर्जी यहाँ पे देख पा रही हूँ। बहुत ज़्यादा आप प्रैक्टिकल पर्सन होंगे, अपने डिसीजन सही लेते होंगे, जजमेंट जो है आपका सही होता होगा, जिसकी वजह से आपको वो एडमायर करते होंगे। आपकी photos को देखकर भी जो है कहीं ना कहीं वो टर्न ऑन हो जाते होंगे। आपकी photos को देखकर उन्हें ऐसा लगता होगा कि वाकई में जो ये पर्सनालिटी है वो पावरफुल है। उन आपका बोलने का तरीका, आपके कैप्शंस लिखने का तरीका जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा। किसी भी तरीके की आप घुमा फिरा कर मीठी मीठी बातें नहीं करते होंगे, सीधे कट टू कट बात करना पसंद करते होंगे, जिसकी वजह से आपको वो एडमायर करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है, तो नाइट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आपकी एक इम्पल्सिव एनर्जी है कि आपकी एनर्जी इस तरीके की होगी कि आप वॉरियर वुमेन की तरीके से होंगे या मेन होंगे, जो भी आपका जेंडर है आप उससे रेजोनेट कीजिएगा कि आपने ज़िंदगी में काफ़ी कुछ देखा है, जिसकी वजह से आपके पास डेप्थ है, एक अच्छे डिसीजन लेने की समझ है और उसे कम्युनिकेट करने की भी समझ है। ऐसा नहीं है कि आप जो है सिर्फ और सिर्फ जो है सिर्फ बातें कर रहे हैं और उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे हैं। तो उस चीज़ों को आपकी photos को देखकर या आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स को देखकर ऐसा लगता होगा कि आप बातें जो हैं वो जो भी करते हैं या जो भी कैप्शन लिखते हैं उससे जो है बहुत ज़्यादा क्लैरिटी ऑफ माइंड दिखता होगा। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है। तो एस ऑफ वॉन्ड्स जो है न्यू बिगनिंग को दिखाता है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे पैशन है। हालांकि जो आपका रूट चक्रा है वो जो है बहुत ज़्यादा ग्राउंडेड है, स्टेबल है। ऐसा नहीं है कि आप सक्सेस हासिल कर रहे हैं तो आपका दिमाग जो है वो सक्सेस के साथ खराब होता जा रहा है, ऐसा नहीं है। आपकी photos को देखकर वो बता पाते होंगे कि आप एक हम्बल पर्सन हैं, आपको मालूम है कि डाउन टू अर्थ क्या होता है। लोगों का ज़्यादातर मेजोरिटी जो होती है जब भी वो सक्सेस पाती है तो वो जो है अपनी डाउन टू अर्थ नेचर को छोड़ती है और उसके आगे जो है भागने लग जाती है, लेकिन वो चीज़ जो है आपको अलग बनाती है और उनकी नज़र में आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। नेक्स्ट आ रहा है प्रिंसेस ऑफ कप्स आ रहा है। तो प्रिंसेस ऑफ कप्स जो है इस तरीके की एनर्जी है कि आप केयरिंग, लविंग, जेंटल पर्सन है, लेकिन उन्हीं के लिए हैं जो आपको डिजर्व करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हार्ट चक्रा जो है वो उन्हीं के लिए ओपन है जो लोग आपको डिजर्व करते हैं। ऐसा नहीं है कि जो आपको डिजर्व ही नहीं करते हैं उनके लिए भी जो है आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होंगे, ऐसा नहीं है। हालांकि यहाँ पर आपकी इस तरीके की एनर्जी है, आपकी photos देखकर, आपकी जो भी आप photos सोशल मीडिया पे डालते होंगे कि बच्चों में जो भी वनरेबल साइड होती है, सोसाइटी के जो वनरेबल साइड है, बच्चे हो गए, बुजुर्ग हो गए या महिलाएं हो गई, तो उनकी तरफ जो है आप जेंटल ही होंगे, चाहे आप लड़की हो चाहे आप लड़के हो। तो वो चीज़ भी जो है कहीं ना कहीं आपकी photos को देखकर लगता होगा कि आपका जो नेचर है वो जो है लोगों के प्रति अलग है, जब जैसा वो बिहेव करते हैं उनके साथ आप वैसा ही बिहेव करते हैं। अब आते हैं sensual तरफ जो है फिजिकल अपीयरेंस में। तो पहला कार्ड ही आया है knight of chalices. Knight of chalices जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि वो आपको अपना जो love का कप है वो देना चाहते हैं। आप थोड़े शाइनेस होंगे, आप अपनी स्किन को बहुत ज़्यादा रिवील करना पसंद नहीं करती होंगी, आपके जो भी पोजेस होंगे या जिसकी वजह से वो एडमायर आपको करते हैं उसमें दिखता होगा कि आप एक गॉडेस की तरीके से हैं, आपकी फिजिकल बॉडी बहुत ज़्यादा अपीलिंग होगी। लेकिन वो जो है कहीं ना कहीं ये चीज़ भी समझते हैं कि आप अपनी स्किन को शो नहीं करना पसंद करती हैं, बहुत ज़्यादा जो है एक शाई पर्सन है, आपके पास वो सब कुछ है जिसकी वजह से कोई भी मैन जो है वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो सकता है, लेकिन फिर भी वो जो है आपकी इस शाइनेस को प्लस जो फायरी टेम्परामेंट है और जो सेक्सीनेस है, उस वो जो चीज़ है, जो क्लासीनेस है, उसको वो एडमायर करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है द व्हील आया है। तो व्हील जो है कहीं ना कहीं इस चीज़ को दिखाता है कि वो जो चीज़ें हैं, जो आपकी जो sensual चीज़ होगी या कह सकते हैं sensual जो सेक्सुअलिटी है या उसकी साइड है, उसको वो जो है कहीं ना कहीं रिवील करना चाहते हैं, वो देखना चाहते हैं, आपकी वाइल्ड साइड को देखना चाहते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि एक पर्सन है जो कि शाई भी है और जो है कहीं ना कहीं फायरी टेम्परामेंट का भी है, तो वो जो है इंटीमेट लेवल पे किस तरीके का होगा, तो वो जो है उनके दिमाग में चलता होगा कि आपको वो किस तरीके से इम्प्रेस करे जिसकी वजह से वो आपका ट्रस्ट जीतें, जिसकी वजह से आप उनके पास आएं और उनकी ज़िंदगी में आप जो है एक तरीके से खुशियां भर दें। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है, तो क्वीन ऑफ वॉन्ड्स जो है वही चीज़ है कि आपकी फिजिकल बॉडी की तरफ वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस करते होंगे। वो चाहते हैं, उनकी फैंटेसाइजेशन है कि आप अपने आप को अनड्रेस करें और वो जो है एक टक जो है वो आपको देखना चाहते होंगे। उस तरीके का पैशन है उनके मन में और वो चीज़ें जो हैं आपकी तरफ इस तरीके से देखना चाहते हैं या इस ची-, इन चीज़ों को, अ, कहीं ना कहीं इंजॉय करना चाहते हैं, एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। यहाँ पर मैं हैंडकफ्स भी देख पा रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा उनके दिमाग में इंटीमेट रोल प्ले भी चलता होगा। नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है, तो फाइव ऑफ वॉन्ड्स जो है दो सिचुएशन में बता पा रही हूँ। हो सकता है आप एक ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हों, ये आपके एक्स भी हो सकते हैं या फिर कोई व्यक्ति जो है वो आप पर नज़र रखता है, आपसे कहीं ना कहीं प्रेम भाव करता है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि आप जो है किसी से भी अभी सिंगल हैं, किसी से भी रिलेशनशिप में नहीं हैं, लेकिन वो चाहते हैं, हालांकि ये थोड़ा आउटरेजियस होगा, कि वो चाहते हैं कि आपको वो जो है लव मेकिंग करते हुए देखें किसी और के साथ। तो आप समझदार हैं, हालांकि करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस तरीके की उनकी फैंटेसाइजेशन है आपकी photos को देखकर। हो सकता है उनका जो पैशन इग्नाइट होता है वो जो है इस तरीके की चीज़ों को भी देखकर होता हो कि शायद आपने किसी के साथ अपनी फ़ोटो को शेयर किया हो और वो जो है उस चीज़ को एडमायर करते हो। चलिए देखते हैं कुछ लव मैसेजेस इस एनर्जी से रिलेटेड। तो यहाँ दोनों ही कार्ड में जो है मैं एक प्रोटेक्टेड पैशनेट हार्ट देख पा रही हूँ, तो उनके मन में जो है इस तरीके की चीज़ है। और यहाँ पर एक बहुत ही ब्यूटीफुल लेडी है, तो कहीं ना कहीं आपको वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल मानते होंगे। तो चलिए देखते हैं लव मैसेजेस क्या कहते हैं, उसके बाद कुछ sensual मैसेजेस भी लेंगे। तो पहला कार्ड आ रहा है ओनली टाइम will tell. तो हो सकता है वो आपको अप्रोच करना चाहें, तो वो जो है आपसे टाइम ले रहे हों या आप भी जो है उनसे टाइम लें। नेक्स्ट आ रहा है transformation, your relationship with one another is about to deepen, love conquers and transforms all things. तो बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन के, चेंजेस के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। लव जो है वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को ट्रांसफॉर्म करता है, चेंजेस करता है। तो चलिए देखते हैं कुछ sensual मैसेजेस। आपके पर्सन आपके साथ क्या करना चाहते हैं या क्या फैंटेसाइजेशन है उनकी। I can't get enough of you. तो बहुत ज़्यादा जो है वो ट्वेंटी फोर सेवन आपको सोचते रहते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है let's make love in the car.
Watching, waiting and watching for the perfect moment, वही टाइम वाली बात आ गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं class, every piece of you is perfect, your hair, your eyes, your scent, all of you drives me wild. तो बहुत ज़्यादा आपको हाई रिगार्ड में देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सरेंडर टू मी, वो चाहते हैं कि आप उन्हें सरेंडर कर दें। नेक्स्ट आ रहा है I love you, I love you, बहुत सारी बारी लिखा हुआ है I love you, तो वो जो है आपको ये कहना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है किचन love. नेक्स्ट आ रहा है kiss me and don't stop baby. Soar walk, तो वो आपकी इस तरीके की चीजें करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है I can't catch my breath, your love is too intense. Eye contact, look deep into my eyes, bite that lower lip, kiss me like you need me, like you might never see me again. और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास massage, put your feet up and relax while I rub you from head to toe. बहुत ज़्यादा उनके जो हैं इस तरीके के थॉट्स हैं आपके लिए। Wrapped up, I love when you tell me I am yours, दो आ गए हैं। ड्रेस सेक्सी फॉर मी, और एक और है लास्ट आया है your sexuality is irresistible. तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो जो है आपको उस तरीके की लॉन्जरी में या उस तरीके के ड्रेसेस में देखना चाहते होंगे। pile नंबर टू, चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर मैं चार्म्स को सेट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जो है पहला चार्म आया हमारे पास, एक प्लैनेट आया है, तो वो जो है चाहते हैं कि आपको अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करें, तो इसकी वजह से वो उनके बर्थ चार्ट में कुछ चेंजेस आए। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर डॉग आया है, तो डॉग जो है वो लॉयल्टी को दिखाता है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके पास अगर वो आपको अप्रोच करते हैं तो वो जो है लॉयल, अ, इंटेंशन से ही आएँगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्पून आया है, एक फोक आई है, तो बहुत ज़्यादा, अ, आप दोनों हो सकते हैं फूडी हो, खाने पीने का शौक हो, या फिर जो है कैफेटेरिया में या किसी, अ, फूड कोर्ट में आप दोनों मिले हों। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक स्क्रू ड्राइवर आया है, तो स्क्रू ड्राइवर जो है वो चीज़ों को फिक्स करने को, अ, यूज़ होता है। तो आपको अगर किसी चीज़ को फिक्स करने की ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी में तो आप कर सकते हैं, या फिर वो चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में वो एंटर हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एंकर आया, तो एंकर जो है स्टेबिलिटी को दिखाता है, एक रोबस्ट फाउंडेशन को दिखाता है। तो pile नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.